हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
एक दिन कोमल अपनी माँ पूनम के पास रसोई में जाकर बोलती है।
माँ, आज से खाना मैं बनाऊंगी।
तभी कोमल की भाभी शांति वहां आकर कहती है,
नहीं नहीं, तुम तो रहने ही दो, तुम्हारे कारनामों का हमें बहुत अच्छे से पता है, पता नहीं क्या का क्या बना दोगी।
तो बहू तू ही इसके पास खड़ी होकर बनवा दिया करना खाना।
ठीक है माँ जी, मैं ही बनवा देती हूँ, कम से कम कुछ काम तो आ जाएगा इनको।
आई बड़ी, इनको खुद को आता है खाना बनाना।
पूनम वहां से चली जाती है। कोमल सब्जी बनाने की तैयारियां कर लेती है और सब्जी में तड़का लगाने लगती है। तभी शांति बोलती है,
अरे दीदी, तेल ठंडा होने दो, नहीं तो जीरा दोबारा काला पड़ जाएगा। अब मत काला होने देना।
हाँ हाँ, नहीं होने दे रही भाभी।
मसाला डालो अब इसमें और घुमाओ चमचे से इसको, चिपक जाएगा नहीं तो। अरे इतनी देर में तो थोड़ा पानी भी डालना है इसमें। हटो, मैं बनाती हूँ।
नहीं, मैं बना लूंगी, अब बनने ही वाली है सब्जी।
सब्जी तो डालो, अब नमक चेक कर लेना, तेज ना हो, तुम्हारे भाई गुस्सा करेंगे।
यार ये कितना बोलती है, बड़बड़ करती रहती है, सर दर्द कर दिया इसने, पता नहीं भाई इसे कैसे झेलता है।
खाना बनाकर दोनों कमरे में आकर बैठते हैं और ऐसे ही दिन गुजरते हैं। और एक दिन कोमल अपने दोस्तों के साथ घूमने के लिए प्लान बनाती है और वो जीन्स टॉप पहनकर जाने लगती है। तभी शांति उसे रोक कर बोलती है,
अरे अरे रुको रुको रुको, ये क्या पहन रखा है तुमने? कपड़ों की मैचिंग करनी नहीं आती क्या तुम्हें? कोई सेंस नहीं है कपड़े पहनने का?
हाँ हाँ, आप तो बड़ी श्रीदेवी लग रही हो ना, चलिए मुझे ड्रेसिंग सेंस सिखाने। हटो, मुझे देर हो रही है।
मुझे क्या, जाओ परे, लोग तुम्हारा ये अजीबोगरीब फैशन देख के हंसेंगे, फिर आ जाना सड़ा सा मुंह बनाकर।
हाँ ठीक है, अब हटो साइड।
कोमल अपनी भाभी को साइड हटाकर अपने दोस्तों के पास मिलने चली जाती है, जहां उसकी दोस्त पिंकी उससे बोलती है,
कोमल, देर कैसे कर दी यार, कब से वेट कर रहे थे हम।
यार भाभी के चक्कर में देर हो गई मुझे, वो ना मेरा दिमाग खा जाती हैं।
नसीब वालों को मिलती है भाभी। तुझे भाभी का मतलब भी पता है?
हाँ पता है, भाभी का मतलब माइग्रेन, मतलब सर दर्द।
मतलब?
कोमल के दोनों दोस्त हंसने लगते हैं और घूमने के बाद शाम होने पर कोमल अपने घर आ जाती है। रात को सभी साथ बैठकर खाना खाते हैं और खाते हुए उसकी भाभी बोलती है,
दीदी इतने जल्दी जल्दी खाना क्यों खा रही हो? थोड़ा आराम से खाओ, कहीं जाना है, कोई पड़ा है आपके पीछे?
आप यहाँ भी चालू हो गई।
कोमल, तुम्हारे हाथ का खाना खाकर तो ना खाने का मजा ही नहीं आया, है ना मम्मी?
हाँ बहू तू ही बनाया कर, दोनों मिलकर काम कर लिया करो। बर्तन कोमल धो लेगी और तू खाना बना लिया कर, और साफ सफाई भी तू ही कर लिया कर।
ठीक है माँ जी, मैं ही बना दूंगी सब्जी अब।
अच्छी बात है, खुद ही बना लेंगी, मेरे पास खड़ी खड़ी सर दर्द करती रहती है। वैसे भी बर्तन साफ करने का काम ही ठीक है।
खाना खाकर सब अपने कमरे में सोने चले जाते हैं और सुबह होते ही रोज 8 बजे शांति अपने कमरे में गाने चलाकर एक्सरसाइज करती और जोर जोर से चल रहे गानों की आवाज कोमल के कमरे में भी जाती है और उसकी नींद खराब होने लगती है। कभी कोमल तकिए से अपने कानों को बंद करती, लेकिन तभी वो उठकर बैठ जाती है और फिर गाने बंद ना होने पर वो गुस्से में उठकर अपनी भाभी के पास जाकर बोलती है।
अरे ये क्या जोर जोर से गाने चलाकर हाथ पैर टेढ़े मेढ़े कर रही हो, मेरी नींद खराब कर दी आपने।
एक्सरसाइज कर रही हूँ, आप भी किया करो। अब आप भी रोज जल्दी उठना और हाँ, मेरे साथ एक्सरसाइज करना, करोगी ना?
मुझसे नहीं होती कोई एक्सरसाइज, आप ही कर लो। और हाँ, सर दर्द के लिए आपका बोलना ही काफ़ी है, इन गानों को शांत रख लो।
इतना बोलकर कोमल अपने कमरे में जाकर बैठ जाती है और कुछ देर बाद दोनों मिलकर अपना अपना काम करती हैं। बर्तनों का ढेर देखकर कोमल बोलती है।
सर दर्द का बहाना करके मैं ये बर्तन भाभी से ही धुलवाऊंगी।
कोमल अपनी भाभी के पास जाकर बोलती है।
भाभी, आप अपना काम खत्म करके बर्तन भी धो दोगी?
क्यों, आपके हाथों में जंग लग गया है? आपके हिस्से का काम मैं थोड़ी करूंगी। दोनों को अपना अपना काम मिला है, अपना अपना करेंगे।
भाभी कर दो ना, मेरा सर दर्द हो रहा है।
अच्छा ये बात है, चलो तुम आराम करो, मैं कर देती हूँ बर्तन साफ।
शांति बर्तन धोने जाती है और जोर जोर से बर्तनों को बजाते हुए उन्हें साफ कर करके रखती है। बर्तनों की आवाज उसकी ननद के कमरे तक जाती है, जिसके कारण उसके सर में सच में दर्द होने लगता है और वो गुस्से में बाहर आकर अपनी भाभी से बोलती है।
भाभी तुमने तो मेरे सर में दर्द कर दिया। नाम शांति है आपका, लेकिन अशांति फैलाए रखती हो घर में।
तुम्हारा ना बस नाम ही कोमल है, तुम कहीं से कोमल नहीं हो। वाणी तो तुम्हारी ऐसी है जैसे मुंह से बम बरस रहे हो।
आपके तो मुंह लगना ही बेकार है।
कोमल वहां से चली जाती है और कुछ दिनों बाद शांति अपनी सास से बोलती है।
माँ जी, कोमल बड़ी हो चुकी है, हमें इसकी शादी कर देनी चाहिए। मेरे मामा का लड़का है, आप कहो तो बात चलाएं।
हाँ बहू, मैं भी सोच रही थी कि कोई अच्छा लड़का मिल जाए तो कोमल की शादी कर दूं, मेरे सर से भी बोझ हट जाएगा। तू एक काम कर, बात करियो अपने मामा के लड़के से।
कोमल आते हुए सारी बातें सुन लेती है और अपनी माँ के पास आकर बोलती है।
अब क्या मैं बोझ लगने लगी हूँ? ये सब भाभी की तरकीब होगी मुझे घर से निकालने की। मेरा सर दर्द बन के बैठी हुई है, सर की नस फटवा के रहेगी अब तो। रोज का सर दर्द कर देती है कोई ना कोई बात करके।
कोई बात नहीं बेटा, एक ना एक दिन तो करनी ही है। अभी से रिश्ता ढूंढेंगे तब जाके तो बात बनेगी। चट मंगनी पट ब्याह थोड़ी करेंगे।
अब आप भी चालू हो गए, भाभी का असर हो गया है क्या आप पर?
बहू जा तू मेरे लिए चाय बना दे।
अभी लाती हूँ माँ जी। दीदी आपके लिए भी चाय बनाऊं?
हाँ बना लाओ, वैसे ही सर दर्द हो गया, कड़क बना कर लाना।
अदरक वाली, लौंग वाली,
हाँ डाल लो दोनों।
इलायची और काली मिर्च डालनी है।
हाँ सब कुछ डाल दो, जीरा का तड़का भी लगा देना।
तुलसी, वैसे तुलसी की चाय अच्छी होती है।
ओ भाभी अब जाओगी भी या मेरे सर पर रख के चाय बनाओगी?
मेरा बस चले तो तुम्हारे सर पर ही बना दूं, तुम गर्म ही इतनी रहती हो।
कोमल कुछ बोलती उससे पहले ही शांति चाय बनाने चली जाती है। चाय बनाकर कोमल और पूनम को चाय पकड़ा देती है। समय बीतता है और एक दिन कोमल बड़बड़ाते हुए बोलती है।
अगर मैं घर पर रही ना तो ये भाभी और सर दर्द कर देगी। मैं ना पिंकी के घर ही चली जाती हूँ।
कोमल पिंकी के घर चली जाती है और उसके घर की डोर बेल बजाती है। तभी पिंकी उसे देखकर बोलती है।
कोमल, तू यहाँ कैसे? अरे वाह, आज तो बड़े बड़े लोग हमारे घर आए हैं।
क्यों नहीं आ सकती क्या?
नहीं नहीं, बस ऐसे ही। सब ठीक तो है ना? तेरा थोबड़ा क्यों बना हुआ है?
कुछ नहीं यार, मेरी भाभी ने सर दर्द कर रखा है यार, रिश्ता लेकर आई है अपने मामा के लड़के का। मैंने तो मना कर दिया भैया बिल्कुल नहीं, तुम जिस घर से आ रही हो ना मुझे वहां बिल्कुल पैर नहीं रखना। यार मुंह ही बंद नहीं रखती अपना, हमेशा बोलती रहती है, जोर जोर से गाने चलाकर एक्सरसाइज करती है, रातों की नींद दिन का चैन सब छीन रखा है। पहले तो मैं ड्रामे करती थी कि सर दर्द हो रहा है, पर अब तो सच में ही सर दर्द होने लगता है उनकी बातों से।
अच्छा और बताना, और क्या क्या करती है तेरी भाभी?
अरे यार देर हो जाएगी, घर भी जाना है, बातें तो हम बाद में भी करते रहेंगे। चल अब मैं चलती हूँ।
ठीक है, चल बाय।
कोमल अपनी दोस्त के घर से अपने घर आ जाती है और अपने कमरे में सर पकड़कर बैठी होती है। तभी उसकी भाभी उसके कमरे में आकर पूछती है।
क्या हुआ दीदी, आपने सर क्यों पकड़ा हुआ है?
भाभी मुझे थोड़ी शांति चाहिए।
मैं हूं तो, मुझे बताओ
आप तो सर दर्द हो।
क्या हुआ, क्या बोल रहे हो?
कुछ नहीं, सर दर्द हो रहा है,
सिर में दर्द हो रहा है आपके?
आपकी वजह से ही हो रहा है।
क्या हुआ, क्या बड़बड़ाए जा रही हो? लगता है तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। रुको मैं सर दबा देती हूँ, इधर बैठो।
गोली ही दे दो, सर दबाना तो रहने ही दो आप।
अरे गोली को मारो गोली, इधर आओ।
शांति कोमल के पैरों को दबाती है। तभी कोमल बोलती है।
भाभी ये क्या कर रही हो, सर में दर्द है।
हाँ मुझे पता है,
तो आप मेरे घुटने क्यों दबा रही हो?
आपका दिमाग घुटनों में है ना, इसलिए।
क्या मजाक कर रही हो भाभी, मेरे सर में दर्द है, सर दबाना है तो दबाओ, वरना अपने कमरे में जाओ।
शांति कोमल का सर दबाते हुए बोलती है।
मेरा बस चले तो गला दबा दूं। अच्छा मुझे ये बताओ कि अगर मैं नहीं होती तो तुम्हारा सर कौन दबाता?
तब सर दर्द ही नहीं होता था, सर दर्द का कारण भी तो आप ही हो ना। ये मत करो, वो मत करो, ये मत पहनो, ये मत खाओ। बस आपका बस चले ना तो मेरे वॉशरूम में आ जाओ और वहां भी आकर बोलो दीदी ऐसे नहीं वैसे करो। यार हद होती है, छुपी नहीं होती है आप। उफ, सर दर्द कर रखा है मेरा।
मतलब ये कि मेरी वजह से सिर में दर्द होता था आपको?
अगर देखो ऐसी बात है ना दीदी, तो अब से मैं आपसे कम ही बोला करूंगी। पता चला आपका सर दर्द माइग्रेन ना बन जाए।
इनका कुछ नहीं हो सकता, ये कभी चुप नहीं रह सकती। लगता है मुझे ही शादी करके जाना पड़ेगा, नहीं तो ये सर दर्द की बीमारी बन जाएंगी।
कोमल अपनी भाभी को कुछ दिनों तक और झेलती है और अपनी माँ की पसंद से कुछ समय बाद शादी कर लेती है और अपने ससुराल जाते जाते वो सबसे बोलती है,
अब मिल गई मुझे इनके दिए हुए सर दर्द से मुक्ति।
एक भाभी अपनी ननद का ऐसा सर दर्द बन गई थी जिससे छुटकारा पाने के लिए बेचारी ननद को शादी करके ससुराल जाना पड़ा।
स्वरा एक गरीब घर से थी जिसे दो वक्त का खाना भी बड़ी मुश्किल से नसीब होता था। इसीलिए स्वरा को जो भी मिलता वो उसे हंसी खुशी खा लिया करती थी। उसको किसी स्वाद से कोई मतलब नहीं था, चाहे खाना उबला हुआ हो या फिर अच्छा हो, वो आराम से सब कुछ खा लिया करती थी। ऐसे ही एक दिन स्वरा मार्केट जाती है, जहां वो दुकान वाले से मोल भाव करते हुए बोलती है।
क्या अंकल, हमेशा आप ही से तो लेती हूँ घर का राशन, अरे ऐसे क्यों कर रहे हो?
अरे तो कोई एहसान करती है क्या तू? उधार लेना होता है तभी तो मेरी दुकान पर आती है राशन लेने।
आप मुझे मेरा राशन दो बस, और रही बात उधार की, तो पहले वाला चुका चुकी हूँ, तभी तो नया ले रही हूँ, कोई फ्री में तो नहीं लेती।
स्वरा राशन लेकर वहां से जाने लगती है, तभी उसके सामने से आती हुई तेज रफ्तार की बाइक अचानक उसके आगे आकर रुक जाती है, जिससे स्वरा थोड़ा डर जाती है और फिर बाइक वाले पर गुस्सा करते हुए बोलती है।
अंधे हो क्या, दिखाई नहीं देता? अरे बाइक है, कोई हवाई जहाज नहीं है, और तुम कहीं के पायलट नहीं हो जो किसी पर भी अपना हवाई जहाज चढ़ा दोगे। आए बड़े।
स्वरा गुस्से में उस बाइक वाले को बातें सुनाते हुए घर आ जाती है, जहां वो देखती है कि वो बाइक वाला लड़का उसका पीछा करते हुए उसके घर तक आ चुका है। स्वरा उसे देखकर चौंक जाती है और फिर बोलती है।
अरे बड़े बेशर्म किस्म के आदमी हो, पीपी बजाते हुए मेरे घर तक चले आए।
मेरा नाम सुशांत है। वो मैं आपसे
हाँ हाँ ठीक है, जहाँ खड़े हो वहीं खड़े रहो, वहीं से बोलो, सुन रही हूँ मैं।
माफ़ी मांगने आया था। मैंने आपको देखा नहीं था आते हुए, और आज जो हुआ उसके लिए सॉरी।
देख लिया, मांग ली माफी, तो जाइए जनाब।
सुशांत वहां से चला जाता है और घर जाकर बस उसी के बारे में ही सोचता रहता है। इत्तेफाक से अगले दिन स्वरा की मुलाकात फिर से सुशांत से हो जाती है, जहां इस बार स्वरा तो सब्जी वाले से मोल भाव कर रही होती है, तो वहीं उस सब्जी वाले से स्वरा को लड़ता हुआ देखकर सुशांत बस उसे देखता ही रह जाता है। स्वरा उस सब्जी वाले से बोलती है।
अरे भैया, इतना भाव क्यों खा रहे हो? अरे इतनी महंगी सब्जियां बेच रहे हो, बताओ 4 रुपए कम कर दोगे तो कौन सी आफत टूट जाएगी आप पर?
मैडम कुछ तो शर्म करो, आज से ही मैंने सब्जी बेचनी शुरू करी है और आप बोल रही हो कि रोज मुझसे ही सब्जी ले जाती हो। अरे थोड़ा झूठ कम बोलो।
आपको तो पता नहीं कि आपने सब्जी का काम आज से शुरू किया है, कल से या फिर परसों से, लेकिन ये बदतमीज लड़का कल से मुझे फॉलो कर रहा है। आज ही बताती हूँ मैं तो इसको।
जल्दी जा और अब कभी आना मत। पता नहीं कैसी लड़की है, इसने तो औरतों को भी फेल कर दिया।
स्वरा सब्जी लेकर सुशांत के पास जाती है और उस पर भड़कना शुरू कर देती है, पर सुशांत उसके गुस्से का जवाब बड़े ही प्यार से देता है और उसको ऐसे थोड़ी देर तक देखता ही रह जाता है। जिसके बाद स्वरा का गुस्सा जब वो शांत कर देता है तो वो दोनों एक साथ बातें करते हुए घर जाने लगते हैं। इसी तरह वक्त बीतता जाता है। अब रोज वो दोनों इसी तरह एक दूसरे से मिलना शुरू कर देते हैं। देखते ही देखते उन्हें एक दूसरे से प्यार हो जाता है और कुछ ही दिनों में सुशांत की मां सविता को स्वरा के बारे में वो सब कुछ बता देता है और बहुत जल्द उन दोनों की शादी हो जाती है। शादी के बाद घर में स्वरा की पहली रसोई होती है, जिसमें सविता की बहन काजल और उसकी बहू नीता उनके घर आती है। स्वरा उन सभी के लिए अच्छी अच्छी डिशेस बनाती है और उनके सामने रख देती है, जिसे खाते ही काजल बोलती है,
अरे वाह बहू, तेरे हाथों में तो जादू है जादू। सच मजा ही आ गया आज का खाना खाकर तो। सविता, तेरी बहू बड़ी ही अच्छी है, तू भाग्य वाली है जो तुझे ऐसी बहू मिली।
सच में मासी सास। स्वरा, आप भी बताओ कैसे बना लेते हो ये स्वादिष्ट खाना?
खाना तो अच्छा ही होगा ना, आखिर बहू किसकी है।
काजल और नीता खाना खाकर स्वरा के हाथों में नेक देकर वहां से चली जाती हैं। उनके जाने के बाद स्वरा अपनी सास को खाना देती है, जिसे सविता खाकर बोलती है,
पर सच में बहू, खाना बहुत ही लाजवाब है, पर नमक थोड़ा सा कम है। जब तक खाने में नमक सही से ना हो, खाने में मजा ही नहीं आता।
इतना बोलकर सविता खाने पर से उठ जाती है, जिस पर स्वरा अपनी सास से कहती है,
माँ जी मैं सब्जी में नमक डाल देती हूँ, आप खाना तो पूरा खा लीजिए।
अरे नहीं नहीं बहू, अगर अब और खाना खाया तो मेरा पेट फट जाएगा।
पर माँ जी खाना आपकी थाली में बचा है, उसका क्या?
अरे इतना इतना तो रोज ही बच जाता है, इसमें कौन सी बड़ी बात है।
इतना बोलकर सविता अपनी प्लेट का बचा हुआ खाना उस डस्टबिन में डाल देती है। खाने का इस तरह अपमान होता देखकर स्वरा को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो ये बात जाकर रात को अपने पति सुशांत से कहती है।
सुशांत जी, और माँ जी ने बचे हुए खाने को डस्टबिन में डाल दिया और अभी भी थोड़ा खाना बचा हुआ है जिसे कोई भी नहीं खा रहा।
फेंक दिया तो क्या हुआ स्वरा, माँ का पेट भर गया होगा और नहीं खाया जा रहा होगा उनसे।
ये सब बोलकर सुशांत सो जाता है, पर स्वरा को ये सोचकर पूरी रात नींद नहीं आती और अगले दिन वो सुबह खाना ना बनाकर रात के ही खाने को गर्म कर देती है और रात के चावल को फ्राई करके सभी के सामने परोस देती है। उन फ्राइड चावल को खाकर सविता स्वरा से कहती है,
अरे बहू, क्या चावल बनाया तूने, वाह मजा आ गया। बिल्कुल वैसा ही स्वाद है जैसा मुझे पसंद है। पर एक बात समझ नहीं आ रही कि यही खाना तूने रात को बनाया और फिर से वही बना दिया, कुछ अलग बना लेती बहू।
माँ जी, ये रात का खाना ही है, ये खाना खराब जाता इसीलिए मैंने इन सबको दोबारा से छौंक लगा दिया और चावल को भी फ्राई कर दिया।
सत्यानाश हो तेरा, नास पीटी करम जली, तू रात का बासी खाना खिला रही थी हम सबको। अगर किसी की तबीयत खराब हो गई ना तब बताऊंगी तुझे।
माँ जी, खाना खराब नहीं हुआ है और खाना रात का ही तो है। अगर आप और सुशांत जी रात को अच्छे से खाना खा लेते तो ये खाना बचता ही नहीं, और बचता नहीं तो फिर ये खराब भी नहीं होता। और इसे मैंने गर्म कर लिया ताकि हम इसे खा लें।
अच्छा जी, तो अब तू मुझे बताएगी? ये मत भूल कि ये मेरा घर है और यहाँ मेरे हिसाब से चलता है सब कुछ।
अपनी सास की ये हरकत देखकर स्वरा को बहुत गुस्सा आता है और वो उनका हाथ पकड़कर गरीबों की बस्ती में ले जाती है, जहां लोग भूख से तड़पते रहते हैं और खाने की तलाश में इधर उधर भटक रहे होते हैं। तभी उनके पास एक गरीब बूढ़ी औरत आती है और उनसे कुछ खाने को मांगती है, पर उस गरीब को देने के लिए सविता के पास कुछ भी नहीं होता। वहीं दूसरी ओर उसकी नजर एक बूढ़े व्यक्ति पर पड़ती है जो कूड़े के ढेर में से रोटी निकालकर खा रहा होता है। ये सब देखकर सविता को समझ आ जाता है कि वो कितनी ज्यादा गलत थी। उसको खाने की इज्जत करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें ना तो सही से खाना मिल पाता है और इस वजह से वो लोग कुपोषित हो जाते हैं। ये सब देखकर सविता की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो अपनी बहू से कहती है,
बहू, आज तेरी वजह से मेरी आंखें खुल गई। मैं तुझसे वादा करती हूँ, मैं अन्न का एक दाना कभी बर्बाद नहीं करूंगी और ऐसे लोगों की मदद करूंगी जिनको वक्त की एक रोटी नसीब नहीं होती, ताकि कोई इंसान भूखा ना मरे।
अपनी सास की बातें सुनकर स्वरा अपनी सास को गले लगा लेती है और उस दिन के बाद दोनों सास बहू मिलकर ऐसे ही गरीब लोगों को खाना देते हैं और कभी भी अपनी जिंदगी में खाना व्यर्थ नहीं जाने देते। हमेशा उसका सही जगह पर सही समय पर इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो किसी और को दे या फिर खुद ही उसे भरपेट खा ले। और इस तरह दोनों सास बहू मिलकर समाज सेवा में भागीदार बनती हैं। नंदिता और साहिल एक दूसरे से बेहद प्यार करते थे और शादी करने का फैसला ले चुके थे। साथ ही अपने रिश्ते की सच्चाई अपने घर वालों को भी बता चुके थे।
और दोनों फैमिलीज को एक रॉयल होटल में एक दूसरे से रिश्ते की बात पक्की करने के लिए मिलवाते हैं। लेकिन बातचीत करने के बाद दोनों के परिवार वाले इस रिश्ते के लिए मना कर देते हैं और वहां से अपने अपने घर लौट जाते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। नंदिता और साहिल अपने अपने परिवार को मनाने की बहुत कोशिश करते हैं पर कोई हल नहीं निकाल पाते। ऐसे ही एक दिन नंदिता की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब हो जाती है और वो अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करती है तो उसे पता चलता है कि वो माँ बनने वाली है। वो तुरंत साहिल को फोन करती है और उसे रोते हुए बोलती है,
Sahil, I am pregnant.
अरे क्या कह रही हो तुम?
साहिल, मैं अपने बेबी को जन्म देना चाहती हूँ।
मैं खुद अपने बच्चे को इस दुनिया में लाऊंगा।
हाँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ।
तुम चिंता मत करो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। इस बच्चे को भी जन्म दोगी और हम दोनों भी एक हो जाएंगे। घर वाले तो मानने से रहे, अब हमें ही बड़ा कदम उठाना पड़ेगा।
मुझे बस इतना पता है कि अब हम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए, वो भी भागकर।
ठीक है, तुम शाम को रेडी रहना, हम दोनों ये शहर छोड़कर कहीं चले जाएंगे। लेकिन हाँ, हम जाते हुए एक बार डॉक्टर से मिल लेंगे। वो क्या है ना, तुम्हारा चेकअप करा लेंगे ताकि तुम्हें और हमारे बेबी को कोई दिक्कत ना हो।
दोनों भागकर दिल्ली आ जाते हैं और रास्ते में जब साहिल और नंदिता रोड क्रॉस कर रहे होते हैं तभी सामने से आते हुए एक तेज रफ्तार के ट्रक से साहिल का एक्सीडेंट हो जाता है और उसकी मौके पर ही मौत हो जाती है। ये सब देखकर नंदिता भी वहीं पर ही बेहोश हो जाती है और आसपास के लोग उसे हॉस्पिटल तक पहुंचा देते हैं, जहां डॉक्टर्स उसका इलाज करते हैं। कुछ ही देर के बाद जब नंदिता को होश आता है, वो वहां से निकलती है और वापस अपने माता पिता के पास पहुंच जाती है और उन्हें अपनी और अपने बच्चे की सारी सच्चाई बता देती है, जिसे सुनकर उसके माता पिता के पैरों तले जमीन खिसक जाती है और वो लोग उससे बोलते हैं,
अरे कुलक्षणी नलायक डायन, तुझे ये सब करते हुए शर्म नहीं आई? अरे हमारे माथे पर कालिख पोतने के बाद अब अपनी इस गंदगी को लेकर हमारी चौखट पर चली आई। बाहर निकल जा यहाँ से। पर माँ, मैंने जो भी किया उसमें इस नन्ही जान की क्या गलती थी? मेरे साथ ऐसा मत करो माँ, मैं कहाँ जाऊंगी आपके बिना।
नंदिता रोती हुई अपने घर से चली जाती है और काफी ढूंढने के बाद उसे एक कॉल सेंटर में जॉब मिलती है और वो वहां पर जाना शुरू कर देती है। साथ ही वो एक कमरा भी किराए पर ले लेती है। वक्त बीतता जाता है ऐसे ही एक रात नंदिता जॉब से वापस घर आ रही होती है कि तभी रास्ते में वो चक्कर खाकर नीचे गिर जाती है। इतने में वहां पर एक वीर नाम का लड़का आ जाता है जो उसी के साथ काम किया करता था। वो तुरंत उसे हॉस्पिटल लेकर जाकर उसका चेकअप करवाता है और डॉक्टर उससे बोलते हैं।
आपकी वाइफ प्रेग्नेंट है और आप उन्हें ऐसी हालत में जॉब पर मत जाने दीजिए, इनको रेस्ट की ज़रूरत है।
क्या ये प्रेग्नेंट है?
जी हाँ, और कुछ दवाइयाँ लिख कर दे रहा हूँ, आप इनको समय पर देते रहिएगा।
जी ठीक है। क्या मैं मिल सकता हूँ उनसे?
जी हाँ।
डॉक्टर से बात करने के बाद वीर नंदिता से मिलने जाता है और उससे कहता है।
तुम शादीशुदा हो क्या?
नहीं।
वो डॉक्टर ने मुझे बताया कि तुम प्रेग्नेंट हो।
हाँ।
अरे अरे रिलैक्स, तुम रो मत, तुम मुझे हर बात बता सकती हो।
नंदिता उसे रोते हुए अपनी सारी सच्चाई बता देती है और वो भी उसे चुप करवाता हुआ बोलता है।
चुप हो जाओ नंदिता, तुम इस शहर में अकेली नहीं हो। अरे मैं हूँ तुम्हारे साथ, और हाँ, जब भी तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो बता देना मुझे।
वीर नंदिता को उसके घर ले जाता है और दवाई खिलाकर सुला देता है। इसी तरह कुछ दिन बीत जाते हैं और वीर समय समय पर नंदिता के साथ हॉस्पिटल जाया करता, उसका अच्छे से प्रेगनेंसी का चेकअप करवाया करता, मार्केट से उसके लिए फ्रूट्स लेकर आता, उसकी अच्छे से सारी जिम्मेदारियां और देखरेख किया करता था। धीरे धीरे वीर को नंदिता से प्यार हो जाता है और वो उससे शादी के लिए पूछता है। तभी नंदिता उससे कहती है।
तुम्हारे घर वाले मेरी वजह से तुम्हें भी घर से निकाल देंगे।
नहीं नंदिता, मैं तुमसे प्यार करता हूँ और इस बच्चे को भी अपना नाम देना चाहता हूँ।
लेकिन अगर हम पकड़े गए तो?
वो सब तुम मुझ पर छोड़ दो, तुम मेरे और मेरे घर के लिए एकदम परफेक्ट हो, और जैसी बहू मेरी माँ को चाहिए तुम बिल्कुल वैसी हो।
लेकिन अगर हम सच बोलकर एक रिश्ते की शुरुआत करें तो ये ज़्यादा बेहतर होगा।
अरे बाबा, तुम डरती क्यों हो? हम कल ही शादी कर लेंगे और हम हमारे घर चलेंगे।
कल ही शादी? वीर, मुझे डर लग रहा है, कहीं कुछ गड़बड़ हो गई तो मैं कहाँ जाऊंगी फिर?
मैं हूं ना, तुम इस बच्चे को भी जन्म दोगी और हम दोनों एक होंगे।
साहिल भी मुझे इतना ही प्यार करता था और वो भी तुम्हारी ही तरह था।
नंदिता रोते हुए वीर को अपने गले से लगा लेती है। ऐसे ही अगले दिन वीर नंदिता से मंदिर में शादी कर लेता है और अपने साथ अपने घर ले जाता है। वीर की माँ सुनैना दोनों का बड़े ही प्यार से घर में स्वागत करती है और उन्हें अंदर बुला लेती है। सुनैना नंदिता को अपनी बहू के रूप में स्वीकार कर लेती है और शादी के एक महीने बाद सुनैना को वीर और नंदिता कहते हैं।
माँ, तुम दादी बनने वाली हो।
वाह, बड़ी जल्दी तरक्की पे है मेरा लाल।
माँ, तुम बस खुश हो जाओ, अब दादी बनोगी।
वो सब तो ठीक है, लेकिन अब तो बहू का और भी ज्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि मेरा नन्हा पोता जो आने वाला है। बहू सुन, ये तो बता तेरा कौन सा महीना चल रहा है?
अब वो माँ जी, पहला महीना है।
अच्छा अच्छा।
इसी तरह दोनों माँ बेटा मिलकर अपनी बहू और होने वाले पोते का और अपनी बीवी और होने वाले बच्चे का बहुत ख्याल रखते हैं। ऐसे ही नंदिता का धीरे धीरे पेट निकलना शुरू हो जाता है। सुनैना इस बात को नजरअंदाज कर देती है और कुछ ही महीने बाद नंदिता को 9वां महीना लग जाता है। इसी तरह एक रात उसे बहुत ही जोरों से पेट में दर्द शुरू होता है। सभी मिलकर उसे हॉस्पिटल ले जाते हैं, जहां नंदिता एक बहुत ही प्यारे से बेटे को जन्म देती है। कुछ ही समय के बाद वो लोग हॉस्पिटल से घर पहुंच जाते हैं। वीर बच्चे को गोद में लिए अपनी माँ से कहता है।
माँ, तुम खुश नहीं हो क्या? जब से ये बच्चा हुआ है तुमने उसको हाथ में भी नहीं उठाया।
अरे जब ये हमारा खून होता तब ना लेती इसको गोद में। सच सच बता, ये किसका बच्चा है? बहू ने बताया था मुझे कि ये इसका पहला महीना चल रहा है, तो इस हिसाब से इसका बच्चा इतनी जल्दी कैसे पैदा हो गया?
तो आप सच सुनो फिर, मैं नंदिता से बहुत प्यार करता हूँ और करता था शादी से पहले ही। हाँ, नंदिता प्रेग्नेंट थी और ये बच्चा मेरा ही है। क्या आप इस बच्चे को नहीं उठाना चाहती? आप देखिए एक बार इसकी तरफ, सब कुछ भूल जाएंगी ना आप।
लेकिन मुझसे झूठ बोलकर बहुत बेकार किया बेटा तूने।
माफ कर दो माँ, प्लीज। अच्छा चलो, मुझे मेरे बेटे के सामने मार लो बस।
हट पागल, बाप बन गया लेकिन बचपना नहीं गया तेरा। और बहू तू ठीक हो जा, तब गर्म करूंगी इसके कान।
वीर उस बच्चे को अपना नाम देकर नंदिता और उस बच्चे को एक नया जीवन दे देता है। इसी तरह हंसी खुशी समय बीतता जाता है और दोनों सास बहू एक साथ सुख के साथ रहने लगती हैं और नंदिता की जिंदगी खुशियों से एक बार फिर भर जाती है।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।